हेलो फ्रेंड्स, मैं manoj Chopdar और आप देख रहे हो Rajvanshi technical support channel. दोस्तों, लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आप किस प्रकार YouTube account बना सकते हो। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने YouTube के लिए किस प्रकार से YouTube thumbnail जो आप अपने वीडियो में प्रयोग कर सकते हो, किस प्रकार से YouTube thumbnail बना सकते हो। आप मेरा जो वीडियो है उसको देखते होंगे तथा आपको उस पर लगे Thumbnail को देखकर आपके मन में विचार आता होगा कि मैं यह Thumbnail किस प्रकार से बनाता हूं। तो आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मैं Thumbnail किस प्रकार से बनाता हूं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करें, वीडियो के लास्ट तक बने रहें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे नए वीडियो है वो आपके पास जल्दी से जल्दी पहुंच सके। तो चलते हैं दोस्तों, आज का यह वीडियो शुरू करते हैं।
YouTube thumbnail बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ती है। इसे आप प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हो। एप्लीकेशन का नाम है पिक्स लैब। यहाँ मैं पिक्स लैब को ओपन कर देता हूँ। जैसे हम इसको ओपन करते हैं उसके बाद जो 3 डॉट दिख रहे हैं उस पर क्लिक करते हैं। जैसे 3 डॉट पर क्लिक करते हैं हमारे सामने जो 5th number का ऑप्शन है वह आता है इमेज साइज। तो इमेज साइज पर क्लिक करते हैं। यहाँ कस्टम साइज पहले से हो रहा होता है तो यहाँ हम कस्टम साइज को हटाकर YouTube thumbnail size सेट कर लेते हैं, जिससे हमारा जो YouTube thumbnail का जो साइज है 1280 और 720 वह आ जाएगा। अगर यह साइज नहीं रखते तो हमारा जो Thumbnail है वह साइडों से क्रॉप होता है। जैसे हम इसकी साइज सिलेक्ट कर लेते उसके बाद जिस भी फोटो का आप Thumbnail बनाना चाहते हो उस फोटो को गैलरी से चूज कर सकते हैं। तो यहाँ सबसे पहले प्लस के आइकन पर क्लिक करते हैं, उसके बाद फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करते हैं। जैसे हम फ्रॉम गैलरी पर जाते हैं तो हमारी गैलरी की जो भी फोटो हैं वह स्क्रीन पर दिखाई देती है। उसके बाद जिस भी फोटो का आप Thumbnail बनाना चाहते हो उस फोटो को सिलेक्ट कर ले और जो सही का मार्क है उस पर टिक करें। जैसे सही के मार्क पर टिक करते हैं यह हमारी फोटो आपको स्क्रीन पर दिखाई देती है। अब इस फोटो को आप अपने हिसाब से छोटा या बड़ा कर सकते हो तथा अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। जैसे ये फोटो अपने हिसाब से सेट कर देते हैं। उसके बाद वापस प्लस के आइकन पर क्लिक करते हैं और जो भी इसके अलावा आप दूसरी फोटो जो आप इसमें लगाना चाहते हो वह भी डाल सकते हो। जैसे मैं यहाँ पर एक फोटो है जो मैं इसमें ऐड करना चाहता हूँ वह डाल देता हूँ, या मैं जो ब्लैक शेडो है वो यहाँ लगाना चाहता हूँ तो मैं इसको डाल देता हूँ। जैसे हम इसको डालते हैं ये जो ब्लैक शेडो है वह हमें स्क्रीन पर दिखाई देता है, तो आप इसे अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। उसके बाद वापस प्लस के आइकन पर क्लिक करते हैं और जो आप इस Thumbnail में लगाना चाहते हो वह भी आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ से मैं ये डालना चाहता हूँ तो इसको भी Thumbnail में सिलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे Thumbnail बस इसको डालते हैं, आप इसे अपने हिसाब से छोटा या बड़ा कर सकते हो। जैसे हम इसको छोटा या बड़ा करते हैं उसके बाद जो थर्ड ऑप्शन है नीचे उस पर जाकर इसका जो भी आप इसमें जो स्टॉक देना चाहते हो स्टॉक पर क्लिक करते हैं और यहाँ आप देख रहे हो जो ये स्टॉक है व्हाइट लाइन है वह दिखाई दे रही है। आप यहाँ प्लस या माइनस पर क्लिक करके इसको छोटा या बड़ा कर सकते हो। उसके बाद जो भी यहाँ टेक्स्ट पर क्लिक करके जो भी आप टेक्स्ट यहाँ ऐड करना चाहते हो वह भी ऐड कर सकते हो। यहाँ जो अपने हिसाब से उसको सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आप इसका बैकग्राउंड चेंज करना चाहते हो जो आपने टाइप किया तो यहाँ बैकग्राउंड का ऑप्शन आता है और फॉन्ट का ऑप्शन आता है। अगर आप इसकी फॉन्ट भी चेंज करना चाहते हो तो यहाँ से आप फॉन्ट चेंज कर सकते हो। इसके अलावा और कुछ ऐड करना है तो वहाँ प्लस के आइकन पर क्लिक कर, या फिर अगर कोई टेक्स्ट ऐड करना है तो टेक्स्ट पर भी क्लिक करके आप कुछ ऐड कर सकते हो। इस तरीके से आप अपने मोबाइल फोन से फुल HD का जो भी Thumbnail है वह बना सकते हो। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।